हेलो फ्रेंड्स, आप सबों का Mamta Mishra Cooking चैनल पे सुस्वागतम। बहुत सारा प्यार भरा welcome. आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही कम समय और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनने वाला महाराष्ट्र का फेमस सुपर टेस्टी thecha pav, तो आप सबों को बहुत पसंद आएगा। साथ ही thecha बनाने की रेसिपी और पाव के अंदर की फिलिंग तो एक स्पेशल मसाला से होती है, उसकी भी रेसिपी मैं आप सबों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम सबसे पहले thecha बना लेते हैं और thecha बनाने के लिए उसके पहले हम मूंगफली के दाने को भून लेते हैं। और हमने हाफ कप के करीब मूंगफली का दाना लिया है। लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से गोल्डन होने तक हम भूनेंगे। बहुत जल्दी भून जाता है। ये देखिए, बस दो मिनट में ये अच्छी तरह से भून गया। इसका छिलका भी अलग होने लगा है, मतलब ये अच्छी तरह से भुन चुका है। तो ये ठंडा हो जाए इसके लिए आप प्लेट में निकाल लीजिए और इसी पेन में वापस से एक चम्मच आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल दीजिए। मैंने सरसों का तेल लिया है। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाए तो आठ से दस हरी मिर्च को मैंने मोटा मोटा चॉप कर लिया है, उसे मैं डाल दूंगी और इसे भी दस सेकंड तक फ्राई करती रहूंगी। इसके बाद हम इसमें लहसुन डाल देंगे। लहसुन भी मैंने सात से आठ कलियां लहसुन का लिया है, थोड़े मोटे मोटे लहसुन है तो इतने में ही काम चल जाएगा। अब हरी मिर्च और लहसुन दोनों को थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम फ्राई करेंगे और इसमें हम डाल देते हैं जीरा। आधा चम्मच के करीब जीरा भी डाल देते हैं, वो भी साथ में भुन जाएगा। और इसके साथ डाल देते हैं एक चुटकी हींग। हींग बाद में डालिएगा, जलेगा नहीं। और इसमें डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी, बहुत जरा सा, दो पिंच के बराबर हल्दी डालेंगे तो भी चलेगा। सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक हम पकाएंगे और फ्लेम को लो या मीडियम ही रखिएगा। और इसमें एकदम लास्ट में जब अच्छी तरह से भुन जाए तब आप डाल दीजिए धनिया की पत्तियों को। और मैंने मोटा मोटा इसे भी चॉप कर लिया है, बहुत बारीक नहीं किया है। और इसे भी अच्छी तरह से हम चला करके मिक्स कर लेंगे। धनिया की पत्ती डालने के बाद बहुत देर तक हमें पकाना नहीं है क्योंकि ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो बस अब ये बन करके हो गया है। फ्लेम को बंद कीजिए और इसे ठंडा कर लीजिए। साथ ही मैंने मूंगफली के दाने का छिलका हटा दिया है और ये काफी ठंडा भी हो गया। तो इसे मिक्सी के जार में डाल करके बहुत ज्यादा ग्राइंड नहीं करना है, बस हल्का पल्स मोड पे ग्राइंड कीजिएगा, बस एक बार, इतने में ही ये अच्छी तरह से पिस जाएगा। और ये देखिए, मैं ओपन करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा हल्का दरदरा रहेगा, ऐसा ही हमें चाहिए। और अभी मैं हमने जो हरी मिर्च और लहसुन को भून करके रखा था ना, अब वो काफी ठंडा भी हो चुका है, तो उसे भी डाल देते हैं उसी मिक्सी के जार में और इसे भी हल्का पल्स मोड पे ग्राइंड कर लेते हैं। बहुत ज्यादा मत कीजिएगा, हल्का हल्का रोक के एक बार में ही हो जाएगा। और ये देखिए, पीस करके हो गया है। मैं आपको दिखाती हूँ कि thecha हमारा बन करके कैसा हुआ है। पहले जमाने में यही काम हाथ से किया जाता है था, खल बट्टे में इसको अच्छी तरह से कूट करके, लेकिन अभी मैं आपको इस तरह से ग्राइंड करके दिखा रही हूँ। इजी भी रहता है और फटाफट बन भी जाता है। तो ये thecha हमारा बन करके तैयार हो गया है। इसे मैंने बाउल में निकाल लिया है।
इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक डाला है। नमक मैंने आधा चम्मच के करीब डाला है और आधा ही नींबू के रस को निचोड़ करके, अगर चम्मच में बोला जाए तो डेढ़ चम्मच के करीब मैंने इस नींबू के रस को इसमें डाल करके अच्छी तरह से मिला लिया है। अब ये thecha बन करके हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। इसका पास से टेक्सचर देखिए, थोड़ा दानेदार है, बस ऐसा ही चाहिए। इसे एक साइड में रखते हैं और चलिए अब स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग के लिए मैंने एक पोटैटो को बॉयल करके उसको अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है। आधा टमाटर डाल दिया है, बहुत थोड़ा सा मैंने शिमला मिर्च को बारीक चॉप करके डाल दिया है और थोड़ी सी धनिया पत्ती को भी मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है। अब ये सारी चीज़ें पड़ चुकी हैं, चलिए कुछ मसाले डाल देते हैं। तो मसाले में मैं बहुत बेसिक सी चीज़ें डालने वाली हूँ। ये अमचूर पाउडर था आधा चम्मच, कुटी हुई लाल मिर्च है एक चौथाई चम्मच और ये मैं नमक डाल दे रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, मैंने एक चौथाई चम्मच के करीब डाला है। और ये जो अभी हमने thecha बना करके रेडी किया है ना, उसमें से एक से डेढ़ स्पून आप ले लीजिए और उसे भी इसके साथ मिक्स कर दीजिए। बस यही हमारे मसाले हैं और कुछ भी ऐड करने की जरूरत नहीं है। अच्छी तरह से सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए, एकदम बढ़िया से मिक्स कर लीजिएगा। वैसे तो ये स्टफिंग तैयार है, लेकिन अब हम इसमें डाल देते हैं एक से डेढ़ टेबल स्पून दानेदार चीज को। चीज को डालने से बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है। दानेदार चीज ना हो तो कोई बात नहीं, आप चीज को क्यूब ले लीजिए और उसको ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, या फिर इसके जगह पनीर के टुकड़े को भी डाल सकते हैं। सारी चीजों को मिक्स कर लिया है, हमारा स्टफिंग रेडी है। अब चलिए पाव को देख लेते हैं। तो ये मैंने लिया है बड़ा पाव वाला पाव और इसे बीच से मैं कट कर लेती हूँ। अब ये देखिए अच्छी तरह से एक बढ़िया फ्रेश पाव हमारे पास रेडी है। अब इसे हम तवे पे सेकेंगे। तो सेकने के लिए तवे पे थोड़ा सा घी रख डाल दीजिए, आधा टेबल स्पून के करीब। घी ना हो तो कोई बात नहीं, मक्खन भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, टेस्ट देता है। नहीं तो आप कोई कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं। अब इस घी अच्छी तरह से जब तवे में लग जाए तो thecha को एक चम्मच के करीब डाल दीजिए इसमें और अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर दीजिए पूरे तवे पे। इस thecha के ऊपर अगर पाव आप सेकेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट और बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो अब हम इसके ऊपर डाल देते हैं पाव को, जिसे अभी हमने काट करके रखा था ना पीसेज में, वो वो हम डाल देते हैं इसके ऊपर। अच्छी तरह से थोड़ा घुमा लीजिएगा जिससे thecha जो है और बटर जो है अच्छी तरह से पाव में लग जाए। दोनों साइड में सेम काम कीजिएगा। अब इसे थोड़ा दबा दबा के अच्छी तरह से सेक लीजिए, बस ज्यादा नहीं, 10 से 15 सेकेंड ही सेकना है। इसके बाद हम इसको पलट लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे स्टफिंग को। स्टफिंग जो हमने बना करके अभी रेडी किया था ना, वही स्टफिंग एक से डेढ़ चम्मच के करीब एक एक ब्रेड पे डाल दीजिए। और चारों ब्रेड पे डालने की जरूरत नहीं है, किसी दो ब्रेड पे भी डालेंगे तो सेम वर्क करेगा। अच्छी तरह से स्टफिंग को आप वापस से पैक कर लीजिए और इसे अब दोनों साइड में हल्का हल्का दबाते हुए और 10 सेकेंड के करीब सेक लीजिए। फ्लेम को मीडियम रखिएगा सेकते वक्त, ज़्यादा तेज भी नहीं और ज़्यादा स्लो भी नहीं। अगर ज़्यादा तेज रखेंगे तो ये जल जाएगा और टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो इसे अच्छी तरह से दबा दबा करके आप सेक लीजिए। और ये बीच में जुड़ा हुआ था तो मैं इसे इस चक्कू से थोड़ा सा अलग कर ली। अब ये अच्छी तरह से सेकने के लिए रेडी है। थोड़ा सा दबा करके और सेक लीजिए। बस 10 सेकंड में ये अच्छी तरह से बन करके रेडी हो गया है। ये देखिए कितनी मस्त सिकी हुई है ना। अब हमारा thecha pav बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम तीखी चटपटी, बहुत ही टेस्टी बनी है। चलिए अब इसे सर्व करके देखते हैं। मुंबई की फेमस स्ट्रीट फूड thecha pav बन करके बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। सर्विंग में thecha pav के साथ तीखी चटपटी thecha भी सर्व कीजिए। वैसे आप इसे किसी भी चटनी सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं। पास से इसका टेक्सचर और कलर देखिए, बहुत ही बेहतरीन बन पड़ा है और टेस्ट टेस्ट तो सुपर टेस्टी है ही। इसके आगे महाराष्ट्र की एक और रेसिपी जो सबको पता है, बड़ा पाव, वो भी फीका लगे, इतना लाजवाब इसका टेस्ट है। और ये देखिए फीलिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से अंदर फील हो चुकी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने घर पे इसे अवश्य ट्राई करें। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर दें। इसी के साथ ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.